Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. आप सभी का स्वागत है आज की हमारी CURRENT AFFAIRS की क्लास में। My dear friends, ये होगी आपकी ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ JANUARY की CURRENT AFFAIRS की क्लास। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मैंने पहले ही बताई थी कि JANUARY की जितनी भी CURRENT AFFAIRS हमने की है अराउंड दो सौ क्वेश्चंस, वो सब मैं आप लोगों के साथ एक रिवीजन के तौर पे लाइव लेके आऊंगा। उस लाइव को आप टेस्ट की तरह भी दे सकते हैं, it is up to you. मैं क्वेश्चन करूंगा तो आप उसको देख के और उसका आंसर कर सकते हैं। इससे क्या होगा, इससे ना आपका रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। अब आप इसको रिवीजन की तरह भी ले सकते हो और इसको टेस्ट की तरह भी ले सकते हो कि अगर दो सौ क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं तो उसमें से आपको कितने आते हैं, कितने याद है, कितनों का आप आंसर कर पा रहे हैं। सो ये टोटली आप पे होगा। टाइम और दिन जो है आपको बता दिया जाएगा। टेलीग्राम इसलिए मैं कहता हूं बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करके रखा करो। कुछ बच्चे मुझे व्हाट्सएप पे कह रहे हैं कि सर हमारे पास नोटिफिकेशंस नहीं आती। व्हाट्सएप पे नोटिफिकेशन सब बंद कर दी गई है, वो नोटिफिकेशन सिर्फ आपको टेलीग्राम पर भेजी जाती है, तो टेलीग्राम को जरूर जरूर ज्वाइन करके रखें, ठीक है जी। और जहां तक है मोस्ट प्रोबेबली थर्टी या थर्टी फर्स्ट को आपका ये जो मैं बता रहा हूं ये रिवीजन कराया जाएगा पूरे महीने की CURRENT AFFAIRS का। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं, निम्न में से किस कंपनी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ को ग्लोबल बिजनेस सस्टेनेबिलिटी लीडरशिप के लिए इस साल प्रतिष्ठित सी के प्रहलाद पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The chief executive officer of which of the following company will be honored with the prestigious C K Prahalad Award this year for global business sustainability leadership? और ये है जी आपके माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्य नडेला। सत्य नडेला को इस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ एवं भारतीय अमेरिकी सत्य नडेला को ग्लोबल बिजनेस सस्टेनेबिलिटी लीडरशिप के लिए इस साल प्रतिष्ठित सी के प्रहलाद अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। सिंपल सा ध्यान रखो, इससे ज्यादा कुछ जो है ध्यान देने की जरूरत नहीं है। और ये जो अवार्ड है ये आपका दो हज़ार दस में शुरू किया गया था। क्वेश्चन नंबर टू ले लेते हैं आज का फटाफट। केंद्र सरकार ने किसे एक बार फिर से राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया है? Who has been reappointed as the chairman of the National Commission for Protection of Children Rights by the central government this year also? और ये हैं आपके प्रियंक कानूनगो। प्रियंक कानूनगो दो हज़ार अठारह से यहाँ पे चेयरमैनशिप कर रहे हैं और उनका कार्यकाल जो है तीन साल के लिए और बढ़ा दिया गया है। दैट्स मीन दो हज़ार चौबीस तक उनका कार्यकाल जो है बढ़ा दिया गया है। केंद्र सरकार ने प्रियंक कानूनगो को एक बार फिर से राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया है। सरकार की तरफ से जारी गजट अधिसूचना के अनुसार प्रियांक कानूनगो का नया कार्यकाल तीन साल की अवधि के लिए होगा अथवा अगले आदेश तक इस जिम्मेदारी का निर्वहन करेंगे। कानूनगो को दो हज़ार अठारह में आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था और तीन साल अब उनके और बढ़ा दिए गए हैं। तो यानी कि अगले तीन साल में कोई पेपर होता है आपका और उसमें पूछा जाता है तो उसका आंसर होगा प्रियंक कानूनगो। क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ में निम्न में से किसे नया संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया है? दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन है, दो हज़ार इक्कीस में ये नियुक्ति की गई थी। Who among the following has been appointed as the new joint secretary in the Prime Minister's Office PMO? और ये है आपके मीरा मोहती। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने नहीं कराया था उस टाइम पे, बट जो भी अच्छा क्वेश्चन मेरे पास आता है, चाहे वो मेरा पिछला छूट गया हो, मैं जरूर कराता हूं आप लोगों को।
केंद्र सरकार ने मीरा मोहंती को प्रधानमंत्री कार्यालय यानी कि पीएमओ में संयुक्त सचिव नियुक्त किया है। वहीं रितेश चौहान को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का मुख्य कार्यपालक अधिकारी सीईओ नियुक्त किया गया है। भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस की हिमाचल प्रदेश कैडर के 2005 के अधिकारी मियां मीरा मोहंती फिलहाल पीएमओ में निर्देशक हैं और उन्हें निर्देशक से किस पद पर लिया जा ले जाया जा रहा है? संयुक्त सचिव के पद पे। क्वेश्चन नंबर फोर, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ की एक रिपोर्ट के अनुसार वायु प्रदूषण से दुनिया भर में प्रति मिनट कितने लोगों की डेथ हो रही है? According to a report of the World Health Organization, how many people are dying every minute around the world due to air pollution? Her minute बोला है यहाँ पे, प्रति मिनट तेरह लोग हर मिनट, यानी कि साठ मिनट को तेरह से मल्टीप्लाई कर लो और इसको फिर आप चौबीस से मल्टीप्लाई कर लो, ये आपका एक दिन का डाटा आ जाएगा कि कितनी मौतें एक दिन में हो रही है सिर्फ और सिर्फ पॉल्यूशन से। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने दुनिया भर में वायु प्रदूषण से होने वाली मौतों को लेकर डरावने, डराने वाली रिपोर्ट जारी की है। दरअसल इस रिपोर्ट के अनुसार वायु प्रदूषण से दुनिया भर में हर मिनट तेरह लोगों की मौत हो रही है। स्कॉटलैंड के ग्लासगो में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स की अगुवाई में शुरू की गई बैठक में डब्ल्यू एच ओ ने अपनी विशेष रिपोर्ट जारी करते हुए चेतावनी भी जारी की है। इसमें कहा गया है कि अगर आने वाले समय में लोग चेते, नहीं चेते तो गंभीर परिणाम भी भुगतने पड़ सकते हैं। तो डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग हर मिनट तेरह लोगों की मौत हो रही है एयर पोल्यूशन से। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में आप सबको पता होगा कि टाटा सन्स ने, जो टाटा कंपनी है, उन्होंने एयर इंडिया को खरीद लिया, तो कितने करोड़ रुपए में खरीदा है? Recently Tata Sons has bought Air India for how many rupees? Eighteen thousand crore. Eighteen thousand crore rupees में जो है एयर इंडिया को खरीदा है टाटा सन्स ने। टाटा सन्स ने एयर इंडिया को खरीद लिया है। टाटा सन्स ने एयर इंडिया को खरीदने के लिए अट्ठारह हजार करोड़ रुपए की बोली लगाई है। टाटा ग्रुप के संस्थापक जमशेदजी टाटा ने वर्ष उन्नीस सौ बत्तीस में दो लाख रुपए के निवेश से एयर इंडिया की शुरुआत की थी। उस समय कंपनी का नाम टाटा एयरलाइंस हुआ करता था। इस एयरलाइन ने पहली उड़ान नाइनटीन थर्टी टू में कराची से मुंबई के बीच भरी थी और वापस जो है टाटा ने इंडियन गवर्नमेंट से ये अपने पास ले लिया है। क्वेश्चन नंबर आज का सिक्स, अभिव्यक्ति की आजादी के नाम पर निम्न में से किन दो पत्रकारों को शांति का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है? Which of the which of the following two journalist have been awarded the Nobel Peace Prize in the name of freedom of expression? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी दो हज़ार इक्कीस में दिया गया था, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ये है आपकी मारिया रेशा और दिमित्री मुरातोव, इन दोनों को जो है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के लिए नोबेल पीस पुरस्कार दिया गया है और ये दोनों जर्नलिस्ट हैं, पत्रकार हैं।
फिलीपींसों की पत्रकार मारियो रेशा और रूस की दमित्री मारातोव को साल 2021 के लिए शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। नोबेल पुरस्कार हर साल 10 दिसंबर को प्रदान किए जाते हैं। नोबेल कमेटी ने कहा है कि अभिव्यक्ति की आजादी के लिए दोनों के प्रयासों को देखते हुए यह पुरस्कार उन्हें दिया गया है। अभिव्यक्ति, अभिशक्ति की आजादी किसी लोकतंत्र के लिए एक महत्वपूर्ण पूर्व शर्त है। नोबेल कमेटी ने दोनों के प्रयासों की सराहना करते हुए इन दोनों को क्या दिया है जी आपका नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया है शांति के लिए। तो याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नोबेल पीस प्राइज 2021 दो जर्नलिस्ट को दिया गया है, फिलीपींसों की मारिया रेशा और रूस की दमित्री मारातोवा। क्वेश्चन नंबर सेवन, किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ने भारत का पहला जिला सुशासन सूचांक लॉन्च किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार क्वेश्चन है जी। Which state or union territory launch India's first district good governor index? और ये किया है जम्मू कश्मीर ने। देखिए जब से ये जो है तीन सौ सत्तर हटाए, यहाँ पे कितनी अच्छी अच्छी चीजें होने लगी और जम्मू कश्मीर अब क्वेश्चंस में आने लगा है आपके। भारत का पहला जिला सूचांक सुशासन सूचांक केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में जारी किया गया है। सूचांक की समग्र रैंकिंग में जम्मू जिला इस सूची में सबसे ऊपर है। इसके बाद यूटी में डोडा, सांबा, पुलवामा और श्रीनगर जिले हैं। सूचांक एक ढांचा दस्तावेज है जो अट्ठावन संकेतों के साथ दस शासन क्षेत्रों के तहत प्रदर्शन का आंकलन करता है। आपको तो सिंपल याद रखना है कहां पे शुरू किया गया है, कौन से यूटी या स्टेट का सबसे पहला जिला सुशासन सूचांक, और यह है आपका जम्मू कश्मीर। क्वेश्चन नंबर एट, किस देश ने बाघ संरक्षण पर एशिया मंत्रिस्तरीय सम्मेलन का आयोजित किया है? Which country has organised the Asian ministerial conference on tiger conservation? और ये जी मलेशिया ने किया है, ठीक है, मलेशिया ने जो है इसका आयोजन किया है। मलेशिया सरकार और ग्लोबल टाइगर फोरम ने संयुक्त रूप से बाल संरक्षण, बाघ सॉरी बाल बाघ संरक्षण पर चौथे एशियाई मंत्रिस्तरीय सम्मेलन का आयोजित किया है। भारत के केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने बाघ संरक्षण सम्मेलन में भारत का बयान दिया। भारत टाइगर रेंज देशों को रूस में होने वाली ग्लोबल टाइगर समिट के लिए नई दिल्ली घोषणा को अंतिम रूप देने की सुविधा प्रदान करेगा। सिंपल सा याद रखो यार, इतना जाना ही नहीं होता, वो मैं तो आपको करा देता हूं, बता देता हूं कुछ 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 कुछ। तो किसने ये जो है ऑर्गेनाइज कराया था? ये आपका मलेशिया ने ऑर्गेनाइज कराया था। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस मंत्रिमंडल ने कोयला दर्पण पोर्टल लॉन्च किया है? Which union ministry launch the Koyla Darpan portal? Simple सी बात है, जब कोयला की बात हो रही है तो कोयला मंत्रालय मिनिस्ट्री ऑफ कोयल ही होगी, दूसरी थोड़ी करेगी। केंद्रीय कोल मंत्रालय ने कोयला क्षेत्र से संबंधित प्रमुख प्रदर्शन संकेतक के लिए कोयला दर्पण पोर्टल लॉन्च किया है। वर्तमान में पोर्टल में कोयला उत्पादन, ताप विद्युत संयंत्रों में कोयले के स्टॉक की स्थिति, अवसंरचना परियोजनाओं, ब्लॉकों का आवंटन, प्रमुख कोयले खानों की निगरानी और कोयला मूल्य सहित नौ के पी आई हैं। ठीक है जी, तो ये कहां पे लॉन्च किया गया है? ये आपका कोयला मंत्रालय ने कोयला पोर्टल जो है लॉन्च किया है। और किस लिए किया है, पोर्टल में क्या क्या है वो आपको मैंने यहाँ बता दिया, देख लेना। क्वेश्चन नंबर टेंथ, आज का लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। माघ मेला 2022 किस राज्य में आयोजित होने वाला वार्षिक धार्मिक मेला है? Magh Mela 2022 is an annual religious fair organised in which state? और ये उत्तर प्रदेश में होता है जी, हर साल उत्तर प्रदेश का जो है ये आपका धार्मिक, वार्षिक धार्मिक मेला है। सैंतालीसवें दिवसीय वार्षिक धार्मिक मेला माघ मेला 2022 का उद्घाटन प्रयागराज में संगम के तट पर हजारों तीर्थयात्रियों के पवित्र स्नान के साथ हुआ। संगम तीन नदियों गंगा, यमुना, पौराणिक सरस्वती का पवित्र संगम है। मेला आमतौर पर मकर संक्रांति के अवसर को चिन्हित करने के लिए आयोजित किया जाता है। ठीक है जी, याद रखना है Uttar Pradesh. So these are the top ten questions for today. Okay and friends, आपका रिवीजन टेस्ट, रिवीजन कह लो या टेस्ट कह लो, जो भी है वो जल्दी होने वाला है। और जितने भी क्वेश्चंस JANUARY में कराए हैं वो सारे आएंगे। और भाई चार दिन उसके बचे हैं हमारे, ठीक है, आपने देख ही लिया होगा। प्रेम चोपड़ा ने खरीद लिया है तो आप कब खरीदोगे? अगर नहीं खरीदा है तो भाई वो तो क्रिएटिविटी चलती रहेगी, लास्ट डे तक हम कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करते रहेंगे उसमें। सो फोर डेज आर लेफ्ट. अगर आप चाहते हैं टू ट्रिपल नाइन के साथ एनरोल करना तो यो मोस्ट वेलकम, आप एनरोल कर सकते हैं। थैंक यू एवरीवन, अब मिलते हैं रात को साइको की क्लास में।